हेलो दोस्तो, स्वागत है अब सभी का एक बार फिर से खेल पॉइंट पर दोस्तो, साउथ अफरिका के खिलाब जारी सेंचूरियन टेस्ट में भारतिय सुपस्टार खिलाडी विराट कोली द्वारा किया गया टोटका सोचल मीडिया पर खूब वाइरल हो रहा है दरसल, दीन एलगर और टॉनी जॉर्जी की साज़दारी को तोड़ने के लिए कोहली ने स्टूर्ट ब्रॉट का वो तरीका अपनाया जो इंगलिज खिलाडी ने एसे जोजार तेस के दोरान ऑस्टिलर की खिलाफ अपनाया था इसके बाद जब कोहली ने साउथ अफ्रिका के खिलाफ उनके इस टोड़के का इस्तमाल किया तो इस्टूर्ट ब्रॉट भी इस घटना पर प्रतिक्रिया देने से खुद को नहीं रोग पाए जिसके बाद यह रियक्शन सोचल मीडिया पर वार्यल हो गया दोस्तों आपको बता दे कि डीन एलकर और टॉनी जोर्जी के भी दूसरे विगट के लिए हुई बड़े साजारी ने भारत की टेंशन बढ़ा दी थी इस बीच विराट कोली से रहा नहीं गया और उन्हें ने पारी के 29 वे उबर में बैल्स की अदला बदली कर दी ऐसा ही कुछ इसे सिरीज के दुरान स्टूर्ट ब्रॉड ने किया था इस स्टोटके से उस समय भी बल्लेबाजी कर रहे बल्लेबाज का ध्यान भंग हुआ था और बॉलिंग टीम को विकेट मिली थी कोली के भी स्टोटके से भारत को फाइदा मिला और जस्पिरीज दुम्रा ने दो गेंदों बाद जौर्जी को आउट कर दिया इसके बाद जैसे ही ये वीडियो वायरल हुआ इंगलैंड के पूर्फ दिग्गस गेंद बाद इस्टोट ब्रॉट विराट कोली को टोटका कर से देख खुद को नहीं रोप पाए उन्होंने अपने सोचल मीडिया अकाउंट पर लिखा विराट कोली की सफलता विराट आ आपका ये अंदास देखकर मज़ा आ गया तो दोस्तो बात मकाबले की करे तो खबर रिकॉर्ड की जाने तक मेजबान टीम ने डीन एलगर के शतक के दम पर भारत पर 145 रनों की बड़त बना ली है और इस बड़त के साथ उन्होंने प्रोटियाई टीम को बहुत ही होता हुआ नजर आ रहा है तो दोस्तो अब आपको हमारी खबर कैसी लगी या आप हमें कमेंट करके बताए अगर आपको वीडियो पसंद आ जाओ तो वीडियो को लाइक करे और शेयर करे इसके साथ ही साथ इस पोर्स जगह से जोड़ी ऐसी तमाम खबरे जानने के लिए सब्सक्राइब करना बिलकुल भी न भोले धन्यवाद